एलो नमस्कार दोस्तों मैं दीपक स्वागत करता हूँ आपके अपने यूटूब के चैनल स्टिडी में तरपर दोस्तों आज के इस वीडि़ो बात करेंगे राश्टर राजमार्गों कों मैप पर देखेंगे ही साथ में कौन से जिले से गुजर रहे हैं तो उन परमुग र वर्तमान में राष्टर राजमर्ग की कुल संख्या वह 49 है और राजस्थान में जो सभी सड़के है उनकी कुल लंबाई कितनी है सभी सड़कों की कितनी है राजस्थान में जो सभी सड़कों की लंबाई जो है और इस्टेट हाइवेगी जो लंबाई जो है 15,437.55 km मुख्य जिला सडकों की लंबाई 8,421.10 km और अन्य जिला सडकों की लंबाई 31,431.17 km ग्रामिन सडकों की लंबाई सबसे ज़्यादा है 1,63,320.54 km तो सबसे ज़्यादा तो ग्रामिन सडकों की लंबाई है राजस्तान में और सबसे कम राष्ट राजमर्गों की लंबाई है इस क्रीन शॉट ले लेना दोस्तों आप साथ में इसका आगे बढ़ते हैं अब देखते हैं कौन सा एनेच कहां से गुजर रहा है मैप के अंदर यह जो आगरा से होते हैं मुंबई तक जो एनेच जा रहा ह जिले से गुजरता है धौलपूर से ठीक है बहुत इंपोर्टेंट प्रेशने धियान रखना एनेच 3 राजस्तान की कौन से जिले से गुजरता है धौलपूर से गुजरता है और इसको जो नया नंबर अलोट हुआ है नह 44 और इसकी कुल लंबाई 28.29 किलोमीटर राजस्त है इसकी लंबाई फिर दोसा, जैपूर, सीकर, चूरू और बीकानेर में जाके ये नह 15 के अंदर मिल जाता है इसको जो नया नंबर अलोट हुआ है 21, 52 और 11 यो है नह जो जा रहा है लाल कलर में ये राजस्तान का सबसे बड़ा एनेच है नह 15 जिसकी कुल लंबाई लगब पहले उसका नाम नहीं था, 3745 किलोमेटर लंबा है भारत का सबसे बड़ा नहीं नहीं गुजर रहा है लेकिन दोस्तों यहां पर हनुमानगड में थोड़ा सा ध्यान रखना है अपने को क्योंकि रीट में जो प्रशन आया था उसके अंदर यह आया था कि हनुमानगड यह दिला शामिल है और करीबन इसमें 8 किलोमेटर लंबे बता रहे हैं वहाँ पर ठीक हैं तो यह थोड़ा सा ध्यान रख लेना प्रशन की हिसाब से आप अपने हिसाब से आंसर दे देना तो यह जालो और जालो और से बाड़ मेर बाड़ मेर से जेसल मेर जेसल मेर से जोदप यह जो एने जा रहा है जैपूर में जैपूर से सिधा मद्यपरदेश यह नेच 12 ठीक है जो राजस्तान की जैपूर जैपूर से फिर टॉंक टॉंक से फिर थोड़ो सा भीलवाड़ा और भीलवाड़ा से बूंती बूंती से कोटा और कोटा से जहलावाड होते वे मद्यपर यह जो दो NH है black color के इंदरा है यह पहला तो है 11A जो दो सा से लेके जैपूर तक है और यह जैपूर में NH 8 में मिल जाता है और यह 11A का ही विस्तार है जो दो सा से टॉंक तक है ठीक है यह NH 11 को NH 12 से जोड़ देता है 11A का जो विस्तार है और जो 11A है वो NH 11 को NH 8 से जोड़ देगा भी आगे फिर यहीं से दोस्तों एक NH 1 को निकलता है 11B ठीक है दो सा से जो धौलपूर के अंदर जाके NH 3 में मिल जाता है यह जा रहा है राजस्तान का सबसे वेस्ट राष्ट राजमारगे NH 8 ठीक है और इसी NH प आजस्तान के 6 जिलों से गुजर रहा है यह कौन-कौन से देखो इदर से अलवर, अलवर से जैपूर, जैपूर से अजमेर, अजमेर से रास्समन, रास्समन से उद्यपूर, उद्यपूर से फिर डूंगरपूर होते हुए यह मुंबई की और चला जाता है सबसे वेस्ट ऊस्तपूर से राजमार कौन सा है, आजन्ट नंबर ऑने जो है सबसे वेस्ट तूराश्ट रास्ट रादमारगे, यह है N 14, ठीक है जोenci फिर पाली, पाली से फिर अजमेर चला जाता है, अजमेर के बियावर शहर के इंदर, थीक है, एजन्थ Madeva , तीन जिलों के अंदर है नागोर से चूरू, चूरू से फिर सीकर और सीकर से वापस चूरू में प्रिविश करके पंजाब में चला जाता है ये ठीक है राजस्तान के पांच जिलो के अंदर है एनेच 65 और इसे नए नंबर जो अलोट हुए है वह है बावन, अठावन और बाशाट दोस्तों इस जिल जला जाता है यूपी के अलावाद तक और इसका नाम है एनेच 76 ये राजस्तान के साथ जिलो से गुजर रहा है ठीक है राजस्तान के साथ जिलो से गुजर रहा है एनेच 76 पर ये सवन्निम चत्रबूर योजना का भी हिस्सा है और पूर पश्चिम कोरिडोर का हिस्सा भी है आगे पढ़ेंगे हम दोस्तों अभी और एंस तीन जो था उसको एंस तीन जो है यह उत्तरदक्षेंड कोरिडोर का हिस्सा है यह जो एजमेर से होते हुए भीलवाड़ा भीलवाड़ा से फिर चित्तवड़ गड़ यह है जिसे नया नंबर अलॉट हुआ है 48 दोस्तों कि अगे देखेंगे एक और एंसे नागर नागर से बीकानेर जा रहा है तो बीकानेयर और 89 नंबर नंच जो है कौन से दो शहरों को जोड़ता है तो वह एंस जो अचमिर नागर और फिर नेर में जाके मिल जाता है नह 15 के अंदर नह 89 जो नया नंबर और लाट हुआ है वह अठावण और 62 यह जो ग्रीन कलर में एनेज चिए यह नहें चेक सो बारा इसकी खास बात क्या है अपने राजस्तान के सबसे बड़ा एनेज तो जो है एनेज पंद्रा है ठीक है लेकिन पूर्टिया राजस्थान में सबसे बड़ा एनेज यह वह एनेज 111 करीबं 328 km के आसपास इसकी लंबाई है एंच 112 जो राजस्तान का पूर्णते राजस्तान में इस्तित एंच है ज़रा राजस्तान में शुरू हो रहा है और राजस्तान में ही कृतम हो गया फिर आगे जाके यह एंच 14 के अंदर मिल जाता है पहले आप एंच 65 में मिलता है पिर आगे जाके चरह में मिल जाता है तो यह जो है और है नेक्ष 12 यह बाढ़ मेर्स जोड़फूर और जोड़फूर से फिर पाली तक तीन जिलों के अंदर है यह NH है दोस्तों इसी NH पर जो है अपना रास्तान का नवीन्तम जिला जो है 33 जिला परताब गड़ वो इसी NH परिस्थी थे NH 113 पर ठीक है इसे नया नंबर 56 अलोट हुआ है तो रास्तान का जो नवीन्तम जिला है परताब गड़ वो कौन से NH परिस्थी थे NH 113 परिस्थी थे यह NH जो गया भी bank nih color के अंदर यह NH है, NH 104 होगा शायद how NH 14 है यह जोदपूर से लेके फिर जेसल मेरी के अंदर जा रहा है और यह क्या कर रहा है जो NH 65 है यह थोड़ा orange color में जो है और यह green color में GH 112 है इन दोनों NH को NH 15 से जोडने का काम कर रहा है दोस्तो अब जो प्रमुक राश्टे राजमार के कौन-कौन से जिले से गुजर रहे हैं उनको आपको ट्रिक के माध्यम से याद करा देता हूँ बहुत ही इजी ट्रिक से बहुत ही आसानी से याद हो जाएगी और याद रखने की ज़रुद भी नहीं पड़ेगी इतनी सिंपल ट्रिक है देखो राश्टे राजमार संग्या आठ तो आठ बजे क्या होता है दारु के ठीके बंद हो जाते है सरकारी नियमों के हनुसार ठीक है तो हमारी ट्रिक भी उसी पर बेस है ताकि आपको याद निगरना हो अश्टे राजमार आठ जिसे आए तो इसे आपको जहान रखना हpex लिएन ़ाज दारू बंद हो जाएगी आठ बजे आप आगे sentence जोड़ लेना तो ठीक क्या है आज दारू ठीक है तो A से अलवर आ गया जैसे जैपूर आ जाएगा D से डूंगरपूर S से अजमेर और R से रासमन और U से उद्यपूर ठीक है आठ बजे क्या होती है दारू बंद हो जाती है तो आज दारू पिएंगे आज दारू नहीं पिएंगे मत पीना वैसे तो ठीक है न तो आपको दोस्तो जिले याद होने चीए बस ठीक है अगली जो ह तो फिर चीख डाउसे घौणी सुरंगे चैपूरिक अंदर वह एनेज-डि ग्यारा को जैपूर से जोडती है इसकी ट्रिक क्या है से कर ली और जैपूर से जैपूर ठीक है राष्टे राजमा संख्या 12 कि इसकी ट्रिक का है यह 12 वजे क्या होते हैं भूतों का जमावडा लगता है तो तो ट्रिक इतनी सिंपल है कि आपको याद करने की भी ज़रुत नहीं है वैसे तो वह सिंपल सिंपल से रहा है तो बाराधी, जैसित जैपूर सब्सक्रीच और जमाव्णा से जालावाड यह एए मिलरा ओर मैप में रखन राधी करन से तपिक है सब्सक्राइब से बड़ा इन्ही और बड़े जिल कुजरता.. सबसे important trick तो यह ही है इसकी ठीक है और वैसे trick यह है जोदा बेबी के 15,000 जल गए है जैसे 15 आए तो 15,000 जल गए किसके जोदा बेबी के जोदा से जोदपुर, बैसे बाड मेर, बी से बीका नेर, के को तोड़ा काट देना आप 15 से एनेश 15 हो जाएगा, हैसे हनुमानगर, जार से जाल और, जल से जेसल मेर और गए से गंगानगर राष्टे राजमारसंक्या 76, ठीक है, और इसके ट्रिक क्या है, सबी बाबु को उची छट पर बुलाते हैं देखो, 76 से मैंने वर्ड लिया है, चट, और सबी लोग अपने बाबु को कहां बुलाते हैं, चट पर बात करते हैं, ठीक हैं तो सभी बाबू को क्या है उची छट पर बुलाते हैं या सभी बाबू को छट पर बुलाते हैं और छट क्या होती है उची होती है तो सैसे अपना आगे सिरोही, भी से भीलवाडा, बास से बारा आ जाएगा, बू से बूंदी आ जाएगा, को से कोटा आ जाएगा, उ से उद तो बाप चिडोकला है तो बाथ से बासवाड़ा पैस से परताबगर और चिडोकला से चितोडगर ध्यान रखना ठीक है दोस्तों ये थी पर्मुक पर्मुक चिलो की जो ट्रीक है एनेच कौन-कौन सा एनेच का गुजर रहा था अब हम बात कर लेते हैं सवन्निम चतुर्प जो योजना है उसके तहट चार महानगरों को जोड़ा गया है दिल्ली, मुंबई, चैन्नाई और कोलकाता तो इसमें से जो राजस्थान के एनेच हैं वो हैं एनेच 8, एनेच 76 और एनेच 79 इस योजना के तहट जो है स्वन्निम चतुर्पु योजना के तहट एनेच 8, एन इसान के पूरुपस्टिम गलियारे के तायत वह है नेच 14 और एनेच 76 ठीक है तो इनेच 76 जो है दोस्तों इसका ध्यान रखना यह पूरुपस्टिम कोलीडोर का भी हिस्सा है और स्वन्निम चतुर्पु योजना का भी हिस्सा है नेच 76 ठीक है उत्तरदक्षिनगलियारा करीडोर जो है जो सिर्फ राज्स्तान का एक दिले से गुजर रहा है वह वह धोलपूर से और इसमें जो एननेच क्रम हा रहा है वह एनेच यह शामिल है वह नेच तीन ठीक है कि द्यान रखना आप और भारते राजमार प्रांदिकर्ण द्वारा जो है राश्ट्री राजमा पर इवन निगम की स्थापना कब हुई थी, एक अक्टूबर 1964 को हुई थी, सबसे पहले राज के बस सेवा, इनि सरकारी बस सेवा की शुरुआत 1952 में टॉंक के अंदर हुई थी, और ग्रामीन रोड़ोज बस सेवा की जो शुरुआत है, वो 14 दिसंबर 2012 को उदयपूर से की ग्रामीन रोड़ोज बस सेवा की शुरुआत कहां से की गई, उदयपूर से की गई, राज्जी की पहली सड़क नेती 1994 में गोशित की गई थी, बहुत इंपोर्टेंट है ये दोस्तों, राज्जी की पहली सड़क नेती कब गोशित की गई, 1994 में, मुख्यमंति सड़क जो राज्जे में राज्टर राज्मर्गों की सरवादिक लंबाई वाला जिला जो है उदयपूर है 508.70 किलो मिटर, अभी जो नई रिपोर्ट पी ड़ुडी की है, अभी तक एन्वल रिपोर्ट आई नहीं है, वैसे वारशिक रिपोर्ट हों, लेकिन जो अभी जो नई रि बीजिसे नया नाम 919 अलोटो है, बहुत ही इंपोर्टेंट है ये, क्योंकि राजस्तान का सबसे छोटा नहीं है जो की अलवर में इस्तित है, और इसकी लंबाई 4.27 किलो मिटर है, फिर नहीं 76A उदयपूर में 79A ये अजमेर के अंदर है, ये किशनगर से ने सिरवाद को मुश्किल होता है, ये सडक विकास से संबनेत एक संस्ता है, रिड कॉर, इसकी फुल फॉर्म एक्जाम में पूछी जा चुकी है, पहले RS के एक्जाम में, रोड इंफ्रस्ट्रक्चर डवलमेंट कंपनी ओफ राजस्तान, इसकी स्थापना 2004 में की गई थी, रिड कॉर की स 38 किलो मेटर का, सबसे चोटा एनेच तो कौन सा इगत्तर भी है, ठीके जो अलवर के अंदर है 4.7 किलो मेटर, लेकिन पूर्टे राजस्तान में सबसे चोटा जो एनेच है, वो है एनेच 79A, राजस्तान की सबसे लंबी सडक सुरंग बूंदी में स्थित हैं, और राष्ट और वाइट राष्ट के जिला सडक हैं या शहर की सड़क आ गयी है और जो और वाइटि में जो है और नेच और पेक तरफर परदान मंतरी ग्राम सडक योजना के तहर बनी हुई सडख है अब दोस्तों कुछ प्रमुक प्रशन है अगर आपने ऊशंய तो आसानीस आप इनक किंगा प्रश्तर राज half जल्च क्लय मिकुल राष्ट्रि राज्मर्गों 1 संख्या कितनी ही है 2461 संब्र 것 दिसंबर 2 संख्या किमद संथ्प में यहां पर यह रां नह Since those 12.224 6 फीस किलो मिक्टर न फ्रतां में राष्ट्रि राज्मार 17, q 기あー तो नह बारा की ट्रिक क्या थी अपनी बारा बज़े क्या लगता बूतों का जमावडा तो जमावडा से देखो एक वर्ट वर्ट जहालावाड किसमें यहां पा रहे तो चौथा ऑप्षण जो है अपना सही है बारा बज़े ठीक है तो बैस से बूंदिया गया था जैसे जै पूर्फ पस्टिम कोलीडोर दोनों का हिस्सा है राश्थान का सबसे Лंबा राश्ट्री राज्मार ठीक है राश्थान का सबसे Лंबा राश्ट्री राज्मार कौन सा NH पंद्रा है 853 बिलोमीटर का है 31.1 027 तक राश्थान में सभी सड्कों रकालविनस रास्तान का सबसे सब्सें चोटा राश्टर राजमार का एक गत्तर वी जो अलवर के अंदर और चार पुंट ई कि arrayंस मार को एंएस ग्यारा के नाम से जाना जाता है थीक है, तो मैंने क्या उता है, एक और एक 2, ठीक है, 2 सा भी आता है, ठीक है, 1, 1, 2, 2 बसे भर कर जैपूर चली, तो भर से भरतपूर आजाए, कर से करॉले आजाएगा, तो दीकों, भरतपूर किस के गंदर है, तो भरतपूर तो सिर्फ A के option में 30 नमबर के अंदर तो आगरा से होते विए बीका नेर तक जाता है यह NH दोस्तों ठीक है दो बसे भर कर जैपूर चलिए तो यह वाला option अपना 30 नमबर option सही यह आगरा से भरतपूर जैपूर सीकर बीका नेर ठीक है रास्तान का वह राष्टर राजमार जो एक ही जिले में सीमित है तो यह है NH 79 A जो की अजमेर में इस्तित है किशनगर और नसीराबाद के अंदर राष्टर राजमार संख्या 89 कौन से दो शहरों को आपस में जोड़ता है तो यह निकलता है अजमेर से होते हैं नागोर नागोर से फिर बीका नेर तक जाता है तो अजमेर और बीका नेर को जोड़ने का काम करता है कोटा-उदयपूर विकानेर टॉक में से किस एक नगर से होकर राष्ट राजमार संख्या आठा गुजरता है ठीक है कोटा उदयपूर विकानेर टॉक में से किस एक नगर से होकर राष्टर राजमर संख्या आठ गुजरता है तो इसकी ट्रिक भी क्या थी कि आठ बजे दारू बंद हो जाती है तो दारू में लास्ट में यू आ रहा है तो वो उदयपूर आ जाएगा इसका अंसर और सबसे वेस्ट राष्टर राजमार के जो कि बीच में है उदयपूर इसका आंसर राष्टान में राष्टर राजमार 15 परिस्तित नगर तो 15 जो सबसे बड़ा नेच और बड़े जिलों से गुजरेगा तो अपने बड़े जिले किस में आ रहे है पहले ऑप्शन में आ रहे बीकानेर जेसल मेर और बाड़ मेर जो है अगला प्रशन राष्टर राजमार संक्या तीन राजस्तान के किस जुले से गुजरता है तो सिर्फ एक जुले से गुजरता है कौन से धौलपूर से 28.29 किलोमेटर लंबा ही है कौन सा राष्टर राजमार राजस्तान के बीकाने ह på अमिल होता है एक पंजाब तक चला जाता है तो कौन look XX कि मम्बाइ सब्सक्रां मंधा जालोर करता है देल से प्रिवेश करता है यौuds से भरे भादमेयं बाडमेयर जेश्लमेयर से जोद्पुर जोधपुर से वी कहने शरी गंगानगर से होते हुए फिर पंजाब चला जाता है रास्तान में प्रधान मंत्री ग्राम सड़क योजना की शुरुवार तुई 25 दिसंबर 2000 को हुई थी जैपोर टॉंक बुंदी तदा कोटा जहलावार से होकर गुजरने वाला राष्टर राजमार्ग है जैपोर टॉंक बुंदी अपने जैपोर आगया और भैस है अपना जो है भीलवड़ा जाए भीलवड़ा से उकर जाता है थोड़ा सा फिर तो से टॉंक ध्यान रखो आप कहा से कोटा जाएगा और जमावड़ा से जहलावार राष्टर राजमार्ग संग्या 79 89 और 8 जहां आकर मिलते हैं वह स्थान कौन सा है तो यह है स्थान अजमेर है ठीक है 79 जो है अजमेर से फिर भीलवड़ा भीलवड़ा से चित्तोडगर होते हुए MP चला जाता है 89 जो है अजमेर से नागोर और नागोर से बीकानेर चला जाता है और NH8 जो है अपने सबसे वैस राष्टर नाजमार के 6 जिलों के अ मुक प्रश्ण और आई होप आशा करता हूं मैं आपको कि यह वीडियो पसंद आया होगा आपको यह वीडियो कैसा लगा दोस्तों थोड़ी महनेच ज्यादा लगे तो जरूर बताना और कोई गलती होगी हो तो प्लीज शमा करते ना चोटा भाई समझे ठीक है जैहिंद जै